हेलो फ्रेंड्स, प्यारे बच्चों, आपके लिए लेके आए आज बहुत ही खूबसूरत, मोहक और प्रेरणादायक कविता। इस कविता का शीर्षक है मेरी अभिलाषा और इस कविता के रचयिता हैं हिंदी के सुप्रसिद्ध कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी। प्रकृति प्रकृति का दोस्तों यहाँ पे तात्पर्य ये है कि हमारे चारों ओर जो लताएं हैं, पौधे हैं, वृक्ष हैं, जीव जंतु हैं, नदी हैं, झील हैं, तारे हैं और आकाश में नाना प्रकार के ग्रह उपग्रह हैं, वो हमें क्या करते हैं, शिक्षा देते हैं, उनकी अपनी टीचिंग है। तो कवि उनकी टीचिंग को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहता है, यही उसकी अभिलाषा है। तो आइए प्यारे बच्चों, इस कविता का पाठ करते हैं। सूरज सा दमकू मैं, चंदा सा चमकू मैं, झलमल झलमल उज्ज्वल तारों सा दमकू मैं, मेरी अभिलाषा है। फूलों सा महकू मैं, विहगों सा चहकू मैं, गुंजित कर वन उपवन कोयल सा कुहकू मैं, मेरी अभिलाषा है। नभ से निर्मलता लूँ, शशि से शीतलता लूँ, धरती से दृढ़ता लूँ, मेरी अभिलाषा है। मेघों सा मिट जाऊँ, सागर सा लहराऊं, सेवा के पथ पर मैं सुमनों सा बिछ जाऊँ, मेरी अभिलाषा है। तो ये है प्यारे बच्चों कवि की अभिलाषा। आपने देखा, चाहे नभ हो, चाहे शशि हो, चाहे धरती हो, चाहे मेघ हो, चाहे सागर हो, चाहे सुमन हो, चाहे सूरज हो, चाहे चंदा हो, चाहे तारे हों, चाहे पक्षी हों, चाहे कोयल हो, हर एक से कवि जुड़ाव महसूस कर रहा है और उसकी अभिलाषा है कि वो प्रकृतिगत जो चीज़ें हैं, जो शिक्षा हमें दे रही हैं, उन्हीं के तरीके से अपनी ज़िंदगी को क्या करे, सुगंधित बनाए, सुवासित करे। तो प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ कि मेरी अभिलाषा ये कविता आपको पसंद आई होगी। आपको पसंद आई है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें, इसे अपने जैसे प्यारे मोहक बच्चों तक ज़रूर शेयर करें, क्योंकि प्रकृति हमें सीख देती है और ये सीख हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं, विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.